के चाइपानी पीकर सिधा नहार करिया गए अब चमते हैंlingen अपने लिए खाना बना लिते हैं आज चाओल ने खाना बनालिया लेते और आलु परड़वल का खुजया तब जाasion पर खाना बनाए अर यहाँ पर नास्ता अब ने कर लिया है मैंने हवी तरक निखाय है एक यहां पर रोटी पर आठा के लिए हैं अपर मैंने आठा लगाले ए और यहां पर आलू पड़वल इस şekilde कर दिंग हो गई है तो यह मेरे लिए है और यहां पर बाकि सब के लिए जिल्ली का भाजा बनेगा और साग बनेगा वैसे सभी के लिए चावल और डाल बन चुका है चावल डाल रेडी है बस सब्जी बनेगा बस हो जाएगा मैं अपने लिए खाना बना लो फटा फट से घुँ में हमें अपनेगा बना जाएगा है यह तो अपना दोपैर के खाना अलू पटल का भार्या बुजिया और पराथा देखी कैसे भीग गए हैं पूरा मतलब रसरी घर में जाओ और नहां करना हो ऐसा हो ही नहीं सकता है अभी नहां कराई हो पूरा ड्रेस में भीग गया है और वही पसीना सुखता है तो मुझे प्रॉ दूप देख सकते हैं दिन बदिन गर्मी बढ़ता ही जा रहा है देली ज्यादा गर्मी बढ़ता जा रहा है तो इधर डाल रहा है निकल पौधों में पानी और यह देखिए बहुत ही खुसबुदार गार्डेनिया का फूल आया था अब मुर्जा भी रहा है कि आये थी कपड़े उतारने उतार लेती हूं और आप सभी को एक चीज दिखाती हूं इस आम के पेड़ पर दो आम बचा हुआ है एक यह दिख रहा होगा यह वाला और एक किधर है यह है बाकि साड़ा ज़ड़ गया था हाँ और एक बच्चा था जो कि हमारे यहां पहला बैसाग के दिन चड़ाया जाता है अपने देवता को और उधर दूर वाले गांच में कुछ है सुदर ज़लने वाला है दो आम बचा हुआ है अरिका पाम का पत्ता कैसे पिला पड़ गया पतन ने लग रहा है कि तूड़ देजाए इधर से पूरा इसका जो स्टेम है साड़ा ही पिला पड़ा हुआ है इसमें मैं अभी कोई फटलाइजर ने डाल रही हूं इस वह से भी हो सकता है चलिए कप्रे उतारते हैं गर्मी से हालत बूरी है ना बारी सोड़ी है ना हावा चल रही है तन्य को बोली हूं चाय बनाने के लिए चाय पीती हूं गड़मी हो या ठंडी हो चाय के बिना तो नहीं चलता है चाय तो पिना ही है आदत बनी हुए तो चाय पीते हैं और चना दल मैंने भीगो कर रखा है चना दाल की सब्जी बनेगी रोटी के साथ खाने के लिए शाम का वही प्लाणिग है नोकी लेसन प्यैज तो ढालना लें ना है बीरेसे प्याज वाला वही खाना है तो चना दाल की स्पेशल सब्जी बनाएंगे ऐसे ब्लोग अभी कंप्लिट नहीं हुआ है तो चना दाल के लिए मैंने दो तीन वह द था अब यहां पर सिर्फ अद्रग गेट करके हमने डाला है इसे एक सीटी आने तक उबाल देते हैं और इधर टमाटर भी हमने धोकर रख लिया है तो इधर हो गया है चना दाल बॉयल अब इसके लिए तड़का त्यार कर लिए जीजा सुखी डाल मर्च देश सकता है और शुखे मासाला जैसे की धनिया हल्दी लाल मर्च और टेश्ट के पड़िंग नमक और मसाला भूनते ही बाड़ी कटा हुआ तमाटर दाल देंगी अब इसमें डालेंगे थोड़ा सा पावाजी मसाला थोड़ा सा गड़ा मसाला और एक छोटा चमज डालेंगे इसमें खसोरी मेथी इसको भी एक बार चलाते हुए भून लेंगे बार पुछेश सीमें आप लेंगे बालेंगे बालेंगे ले ले नेक हाट पसे अब अच्छी तरीके से इसे पखने देते हैं पांसाथ मिर्ट में यह हो जाएगा फ्लेम को मीडियम करके छोड़ देते हैं और बहां निकलते हैं क्यूंकि हसोई घर्म बहुत जारा ही घर्मी है और मुझे तो फोड़े भी हो गया है इतना मतलब फोड़ा हो गया है कि लग रहा है कोरी की चैन मेर पहनने से साड़ा में निकाल दिया है पर कभी चरा जाए फिर कुछ कढ़े देंगे बुद्भि यहां पर फूरा हो गया है तो इस offered क्वे शोसे WhatsApp आधा ऐसा हुआ है। यह यह जो पिदलन सेंथाने हो पर नहीं हो रहा था। यह आधा यह प्रिलाड आये और पसीना लगने से और भी खुझली होता है खाना पिना हो गये सभी का और सोने से पहले थिसरी बार नहाच चुके हैं और खुझली और जलन से इतना परसान थी तो अभी जाकर मार्गोशोप मंगाया हैं और उससे नहांकर अभी आ रही हूं अब चलुत नहाने गवाद थूआ सा फ्रेस लगता है दिन बड़वे तीन से चार बड़ नहाना होई जाता है तो फाइनली मार्गोशोप से नहांकर आया चलते हैं पाउडर लाएकर अब सुने के लिए चलिए फाना पिना होगे थूआ सा पाने पिएंगे आज तो मेडिसीन में उजगे तो में लिए